मुझे ये बात नहीं समझ में आ रही कि एक बंदा जो पाकिस्तान क्रिकेट टीम का हेड कोच बनने की मतलब उसका मोड़ी नहीं था वो कहीं और उसकी कमिटमेंट थी वो बिजी था तो PCB को कोन सी ऐसी आग लगी भी थी कि वो फिर भी उसकी मिंते तरले कर रहे थे कि नहीं तुम किसी तरीके से आ जाओ मैं बात कर रहा हूँ मिकी आर्थर की आपको बता है कि मिकी आर्थर को जब 2023 में ये जो पिछले चेर्मेंग साब एन रजम सेठी इनकी तरफ से अप्रोच किया गया और उनको का गया कि आप पाकिस्तान की टीम के हेड कोच बन जाएं तो उन्होंने मिक्की अर्थर ने माजरत कर ली थी, उसने का नहीं भई मेरा डर्बी शाहर क्रिकेट काउंटी के साथ चले रहा है, मैं उनका हेड कोच हूँ, उनके बाकी कहीं मौामलाद देख रहा हूँ, तो मेरी अविलिबिल्टी नहीं है, आप अंदाजा करें कि क्रिकेट टीम बन जाएं, और उसके बाद आप बस हमारे साथ रापते में रहना, आपको पाकिस्तान आने की भी जरूरत नहीं है, यह PCB की मेंटालिटी है, अपनी क्रिकेट टीम का हेड कोच हायर करने के लिए, यार वो बंदा नहीं तयार था, तो रहने देते किसी और को वो एक दफा पहले भी बने हैं, वो स्टैट्स में आपको बताता हूँ, उनके वो कितने कुछ शांदार हैं, अच्छा, वो पाकिस्तान आये कोई नहीं, जूम की उपर ऑनलाइन वो मीटिंग्स वर अटेंड कर लेते थे, इससे जादा कुछ नहीं, वो इंगलेंड में थ साथ में हेड कोच का भी उनको चेप दिया, ठीक है बस आप लगे रहें, आप करें अपना काम, अच्छा, वो एशिया कप जनाब गिदर पाकिस्तान खेले रहें, और हमारे हेड कोच या हमारा जो डिरेक्टर क्रिकेट है, वो इंगलेंड में बठा वा था, वो डर्बी श साथ, खैर वो हैं भी साथी, ना कभी क्रिकेट का बला उठाया, ना देखा, ना क्रिकेट की बॉल का पता, ना क्रिकेट की अलिफ बे का पता, एक साथी जब क्रिकेट बोर्ड को चलाएगा, स्यासी भरती के उपर, वो इसी किसम के फैसले करेगा ना, तो ये पता नहीं, उनको मिकी आर्थर से क्या मुभबत थी, कि इस बंदे के इनकार करने के बावजूद, उन्होंने लगा दिया इसको, और वो पिर आउनलाइन अपनी नोकरियां करते रहे, और पीसी बी से मोटी मोटी सेलरीज लेते रहे, अब जब जब जगा अश्रीफ साब आए और उन से पूँछा गया कि यार यह तू मिक्ई आर्थर का कुछ करो ना तो यह आताँ थीक है और ना यह काम कर रहह है औलाइन मिटिंग्स कर रहा है यह क्या तरीका है भई यह कौन सा करिकिट डिरेक्टर है तो जकाशरिफ साब कहते हैं भी हम क्या करें पिछले वालों ने रखा था उन्होंने उनके साथ कॉंट्रेक्ट किया वा था अब जब कॉंट्रेक्ट एकस्पायर होगा तो फिर तब की तब देखेंगे ये हाला आता है PCB के क्योंकि जहरी बात है कॉंट्रेक्ट में लिखा होगा कि अगर PCB मिकी आर्थर को निकालता है तो फिर कुई उसको जहरी बात है सैटलमेंट में कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा तो PCB अब इस वज़ए से मिकी आर्थर को निकाल नहीं सकता तो ये सूरतियाल है मिकी आर्थर को लेकर तो जिन लोगों को कहा ना कि या मिकी आर्थर को फॉरस से निकाल दे नहीं निकलते वो भाई उनका जब तक टैनियोर नहीं पूरा होता अब वो कहीं नहीं जा रहे तो आप इस फेस का अपने आपको आदी बना ले 2016 में जब इनकी हारिंग होई थी ना मिकी आर्थर की पहली मरतबा पाकिस्तान के क्रिकिट के हेड कोच के तोर पर तो उस पिटिकुलर टाइम में जो उनके स्टैट्स है ना उनके उस सारे टैनियोर के वो कुछ इस तरह है कि 15 टैस्ट मैचेस पाकिस्तान ने खेले 6 जीता 9 हारा ओडियाइज 22 खेले पाकिस्तान 12 जीता 10 हारा टी टॉन्टी आठ खेले 7 जीता 1 हारा अब ये जो है ना चीज़ इसमें आपको साब पता चल जाता है कि या टी टॉन्टी टी टॉन्टी है बस उसके लावा ओडियाइज में भी कोई इतना बस ठीक है आदे जीते आदे से हार गए 50-50 मार्जन और जो सेम टेस्ट मैचेस का भी यही है मतलब 6 जीते हैं तो 9 हारे हैं तो ये कोई मतलब कोई इतना कोई एक्स्ट्राइणरी नहीं है कि आप कहें कि आप आपका तो पिछला जो टेनियोर है वो बड़ा शांदार गुजर है 2017 की चैंपिन्स टॉफियम जीते थे लेकिन वो मिकी आर्थर की जो कंट्रिबीशन थी वो कम थी वो हमारी टीम ने जिस तरीके से फलाइट ली थी ना पहला मैच हारने के बाद अंडर सर्फरास कैप्टन सी वो बहुत ज़्यादा मैटर करता था उसमें सबसे ज़्यादा जो की रोल था वो हमारे कप्तान का था सर्फरास का तो खेर अब मिकी आर्थर जो हैं वो फिलाल तो कहीं नहीं जा रहे अब उसमें ये देखना पड़ेगा कि क्या हम चैंपियंस टॉफी की बेस की उपर वो 2017 वाली बार बार इनको हायर करते रहेंगे क्योंकि पाकिस्तान ऐसा तो नहीं है ना कि चैंपियंस टॉफी की बेस की उपर आप क्या दें के ठीक है बस तुम लगे रहो फिर सर्फरास को भी यार आपने निकाल कर गलत किया और नो डाउट सर्फरास को निकाल कर आपने गलत किया था PCB को वहां पर अब यह जितने भी मसायल क्रियेट हुए में है यह सवरा से हुए में है कि हम ने PCB ने उस पर्टिकुलर टाइम में सोच समझ के डिसियन नहीं लिया मैं आपको बताता हूँ कैसे सर्फरास की टेस्ट मैचिस में इशूज चल रहे थे ठीक है उनकी परफॉर्मसेज और डाइट जो वाइट बॉल क्रिकेट थी ना उसमें उनका कोई बहुत ही डिसास्टरस किसम का वो नहीं था ट्रैक रेकड यह पहली चीज मैं आपको बता रहा हूँ दूसरा सर्फरास एमद के सिर्फ इशू यह था कि यार इसका कोई एक नमबर ही नहीं अपना कर रहा है यह समको अपने से पहले बैटिंग करा देता है खुद एंड पर आता है यार तो ठीक है ना भाई क्या फरक पड़ता है वो किस नमबर पर आकर बैटिंग करता है तीसरे चोथे पांचवे चटे डोजन्ट मैटर आप जीत रहे हैं तो ठीक है और उसके ऐसा नहीं है कि सर्फराज के नीचे वैटिंग करने के वैसे पाकिसान सारे मैच हार रहा था नहीं ऐसा भी नहीं है 2019 के बाद 2019 के वर्ल्ल कप के बाद जब पाकिस्तान नहीं कौलिफाई कर सका था सेमी फाइनल के लिए भी तो तब उसके जो बात जब थोड़े से टाइम फ्रेम गुजरने के बाद सर्फराज को सैक किया गया था तो सर्फराज को आपको वाइड बॉल से नहीं सैक करना चाहिए था आपको ये पता होना चाहिए था कि बाबर आजम ठीक है परफॉर्मस तो बेतरीन कर रहे है बैट के साथ लेकिन बाबर आजम ने कैप्टनसी नहीं की भी उसे कोई ती जर्बानी है वो बैट्समैन शानदार है लेकिन उसने डुमेस्टिक करिकट में भी किसी टीम की कैप्टनसी नहीं की भी थी आपको बता है कि बाबर आजम डिरेक्ट पाकिस्तान क्रिकट टीम के कैप्टन बने उस से पहले उनके पास कैप्टनसी का कोई experience नहीं था ना मुझे नहीं याद पड़ता ना कलब लेवल की उपर ना पाकिस्तान की डुमेस्टिक रिकेट में किसी टीम की तरफ तो फिर उसका नुकसाना में बुगतना पड़ा बावराजम अभी लर्निंग करव में है मैं यह नहीं कहा रहा कि वो बिल्कुली ठकड किसम के कप्तान है या यह यह तो वो है बावराजम की लर्निंग करव चल रही है उनको सीखेंगे वो सारा कुछ करेंगे यह बाते खेर मिकी अर्थर भी कर रहे है कि बावराजम को टाइम दें वो जब टाइम के साथ साथ वो अपनी गलतियों से सीखेंगे और चीज़ों को बेतर कर लेंगे लेकिन कितना टाइम यह सवाल है ना कितना टाइम और सवाल फिर यह भी पैदा होता है ये पाकिस्तान क्रिकेट से रिलेटेड तो आपके सामने दुबारा हाजिर हो जाएंगे तमाम तर खबरे लेकर इस वीडियो में अपना बहुत क्याल रखिएगा नेक्स वीडियो में मुलकात होगी पीस आउट